CM नीतीश कुमार का तीसरा दाव भी खाली हो गया। ये दावा हमारा नहीं बल्कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पुराने करीबी का है। दावा है, नीतीश ने पटना की पहली बैठक में अपना पहला दाव खेला, लेकिन वो बाकी दलों को पसंद नहीं आया। दूसरा दाव बेंगलुरु की दूसरी बैठक में खेला गया, लेकिन वो भी बेकार चला गया। आखिर में मुंबई की तीसरी बैठक में नीतीश ने अपना तीसरा चला, लेकिन वो न तो इंडिया यानी इंडिया को पसंद आया और न ही राहुल या सोनिया गांधी को। दावा तो यहाँ तक है कि नीतीश कुमार ने इन तीनों बैठकों में कमाया कुछ नहीं, उल्टे गंवा दिया। जब CM नीतीश कुमार विपक्षी एकता की पहल करने दिल्ली पहुँचे तो उनके मन में एक उम्मीद थी कि वो पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक बड़ा मोर्चा खड़ा करने में कामयाब रहेंगे। उनके साथ सियासत के सबसे मंझे हुए खिलाड़ी लालू प्रसाद यादव भी थे। इसके बाद ममता बनर्जी ने पटना में ही विपक्ष की एकजुट बैठक बुलाने का सुझाव दिया। नीतीश कुमार इस मामले में कामयाब भी रहे। नीतीश कुमार के करीबी के मुताबिक यही उनका पहला दाव था कि वो इस बैठक में गठबंधन के एक महत्वपूर्ण चेहरे के रूप में उभरे, सूत्रधार बने, लेकिन पहली बैठक में इस मुद्दे पर कोई चर्चा नहीं हुई। अब सवाल यह है कि नीतीश कुमार का दूसरा क्या था? नीतीश के उसी करीबी के मुताबिक नीतीश ने बेंगलुरु में विपक्ष की दूसरी बैठक में अपना दूसरा प्रस्ताव दिया। ये प्रस्ताव गठबंधन के नाम से जुड़ा था। इस बैठक में नीतीश ने इंडिया के नाम पर ऐतराज जताया। बदले में नीतीश ने एक दूसरा नाम भी पेश किया, लेकिन ये नाम भी सोनिया राहुल या गठबंधन के किसी भी दल को पसंद नहीं आया। पहली बैठक में जब नीतीश की असहमति के बावजूद इंडिया नाम रख लिया गया, इसके बाद मुंबई में इसकी बैठक बुलाई गई। इस बैठक में सभी दलों के नेता मौजूद थे। लालू यादव खुद बेटे तेजस्वी यादव के साथ पहुँचे। इस बैठक में नीतीश के पास उनका तीसरा दाव था। ये दाव नीतीश बिहार में चल चुके हैं और इसको लेकर वो फ्रंट फुट पर खेल भी रहे हैं। ये तीसरा दाव था जाति आधारित गणना का। नीतीश के पुराने करीबी का दावा है कि उन्होंने मुंबई की बैठक में ये प्रस्ताव रखा कि देश भर में जाति आधारित गणना को इंडिया अपना मुख्य चुनावी एजेंडा बनाए, लेकिन नीतीश के करीबी का दावा है कि नीतीश का ये तीसरा दावा भी खाली हो गया। अब आप सोच रहे होंगे कि CM नीतीश कुमार से जुड़ा ये दावा आखिर किसने किया, तो हम आपको नाम भी बता देते हैं। ये दावा किसी और ने नहीं बल्कि जन सुराज यात्रा चला रहे प्रशांत किशोर उर्फ पीके ने किया है। पीके ने तो ये यहाँ तक कह दिया है कि मैं आपको जो फैक्ट है वो बता रहा हूं कि तीनों बैठकों में नीतीश कुमार की जो अपेक्षा थी वो उन्हें मिल नहीं रहा था। आपके जदयू वाले नहीं बताएंगे, हम बताएंगे, क्योंकि बैठक में और जो लोग थे वो सीधे तौर से हमसे जुड़े हुए लोग हैं। अब सवाल तो ये भी है कि प्रशांत किशोर का दावा कितना सही है, क्या वो अटकलों को आधार बनाकर दावा कर रहे हैं या वाकई इंडिया गठबंधन से उन्हें सच में जानकारी मिल रही है? अगर सच में मिल रही है तो फिर ये बिहार के महागठबंधन के लिए बड़ी मुश्किल वाली बात है। आगे अपडेट्स भी हम आपको वाकिफ कराते रहेंगे। सब्सक्राइब करें TD news बिहार। नमस्कार।